सू हेलो फ्रेंड्स आजके इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे जो है फोन पे अप्लिकेशन में यदि आपने दो एकाउंट एड किये हैं और आप चाहते हैं किसी एक एकाउंट को डिलिट करना या फिर रिमूब करना तो उसको कैसे करते हैं आजके इस अप्लिकेशन है उसको उपन करना है जैसे या फोन पे का अप्लिकेशन उपन करेंगे आपके सामने जो हैं कुछ इस परकार का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा यदि आपने ध्यान दिया होगा तो जब मैंने या फोन पे अप्लिकेशन को उपन किया तो यहां हम इस वाले वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि कैसे जो आप जो extra account है आप उसको कैसे delete कर सकते हैं तो इसके लिए क्या करना है आपको सबसे नीचे में यहाँ पर आना है सबसे नीचे में आपको my money का option दिखेगां आपको इस वाले option पर click करना है और जैसे आप इस वाले option पे click करेंगे अब आपको scroll करना है और यहाँ पे आपको payments का एक option दिखेगा जी हाँ दुस्तों आपको payments का यहाँ पे एक option दिखेगा payments वाले option में आपको bank accounts का भी आपको option मिल जाएगा आपको simple है इस पे click करना है और जैसे आप इस पे click करेंगे अब आपके सामने जो है आपके phone पे application में जितने भी bank account जो है link होंगे वो इस सभी bank account जो है आपके सामने जो है देखने के लिए मिल जाएगे यहाँ पे जो है आप जिस भी bank account को delete करना चाहते हैं phone पे application से simple है क्या करना है उस वाले यहां पे जो आप देख सकते हैं वो bank account पे आपको click करना है तो click करने के बाद आपको यहाँ पे निचे की ओर scroll करना है जैसे है आप clicking करेंगे अब आपके सामने जो है एक pop up window खुलेगा आपको इस window में यहाँ पे on link का option दिखेगा आपको इस पे click करना है और जैसे आप इस पे click करेंगे तो आप देख सकते हैं कि phone पे application में पहले दो account यहाँ पे यहाँ पे एक और account so कर रहा था लेकिन अब वह so नहीं कर रहा है यानि कि हम जो है phone पे application से दूसरा account delete कर चुके हैं यदि आपको यह video पसंद आया तो इस video को like करें चानल पे पहली बार आया तो चानल को subscribe कर लें यदि आप phone पे application से LIC premium करना चाहते हैं तो इस video का link नीचे description box में है जाकर जरूर check out कर लें